दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। दोस्तों NewsManthan के इस कार्यक्रम में आपका स्वागत है। क्या झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की जो गिरफ्तारी हुई कुछ दिन पहले, अब वो पूर्व मुख्यमंत्री हो गए हैं, उनकी जगह चंपई सोरेन आ गए हैं मुख्यमंत्री बनकर। तो क्या हेमंत सोरेन जो मुख्यमंत्री थे और मुख्यमंत्री के पद से उन्होंने जैसे ही इस्तीफा दिया उनको तत्काल गिरफ्तार कर लिया गया, क्या वैसे ही देश में एक अन्य राज्य के मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी संभावित है? जी हां, मैं बात कर रहा हूं दिल्ली के मुख्यमंत्री की। जिस तरह पुलिस उनका लगातार पीछा कर रही है, पहले ED की पीछा, ED पीछा कर रही थी और अभी भी कर रही है। 2 फरवरी को उन्हें ED के समक्ष पेश होना था शराब घोटाले में, लेकिन वो पेश नहीं हुए। अब तक कई बार ऐसा हो चुका है कि उनको नोटिस आई, उनको समन हुआ और वो पेश नहीं हुए। तो क्या ED के मामले के बाद जो दिल्ली की पुलिस का जो क्राइम ब्रांच है वो अब स्टेटमेंट जो दिए थे आम आदमी पार्टी के नेताओं ने, इंक्लूडिंग अरविंद केजरीवाल और आतिशी जो शिक्षा मंत्री हैं, क्या इस मामले में भी उनकी गिरफ्तारी संभव है? ये बड़ा दिलचस्प मामला है दोस्तों, क्योंकि अरविंद केजरीवाल और आतिशी के ऊपर ये आरोप लगाया था भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने उनके 30 जनवरी के बयान के आधार पर कि उन लो, उन लोगों ने, यानी इन लोगों ने जो अर-, अरविंद केजरीवाल की पार्टी के लोग हैं, स्वयं अरविंद केजरीवाल, ये भारतीय जनता पार्टी के ऊपर झूठे आरोप लगा रहे हैं, निराधार आरोप लगा रहे हैं कि पार्टी जो है आम आदमी पार्टी के विधायकों को तोड़ने के लिए रुपए की पेशकश कर रही है। ये जो आरोप है भारतीय जनता पार्टी के मुताबिक बिल्कुल गलत है, निराधार है और इससे पार्टी की छवि को खराब करने की कोशिश की जा रही है। अब ये जो पार्टियों में अपने देश के आमतौर पे इस तरह की जो बयानबाजी है होती रहती है, लेकिन इसको भारतीय जनता पार्टी ने एक तरह से बहुत बड़े ऑफेंस के तौर पे पेश कर दिया। जैसे मानो कि कभी तोड़फोड़ पार्टियों, एक पार्टी दूसरी पार्टी को करती ही नहीं है। हम इस विवाद में नहीं जाएंगे, लेकिन ये मामला न केवल राजनीतिक बयानबाजी तक सीमित रहा, ये पुलिस तक जा पहुंचा, पुलिस में शिकायत हो गई और भारतीय जनता पार्टी के जो दिल्ली के सांसद हैं, पदाधिकारी हैं, उन्होंने पुलिस कमिश्नर दिल्ली से मुलाकात की, शिकायत दर्ज की आम आदमी पार्टी के नेताओं के खिलाफ, खासकर मुख्यमंत्री के खिलाफ। और इसके बाद दिल्ली पुलिस की जो क्राइम ब्रांच है अरविंद केजरीवाल के पीछे लग गई, आतिशी के भी, सबको नोटिस दिया गया, सबको थमाने की कोशिश की गई कि भाई जाकर नोटिस स्वयं उनको पेश की जाए और उनसे पूछताछ की जाए, लेकिन अभी तक अरविंद केजरीवाल पुलिस के सामने नहीं आए हैं और न तो उन्होंने कोई नोटिस उन-, उन्होंने स्वयं रिसीव की है।
आज भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, दिल्ली पुलिस का जो क्राइम ब्रांच के लोग हैं, अफसर हैं, वो पाँच घंटे तक अरविंद केजरीवाल की कोठी पर जमे रहे, पाँच घंटे। और उसके बाद वो अंततः इस बात को मंजूर कर लिया, वहाँ जो दिल्ली के मुख्यमंत्री के स्टाफ के लोग थे उनकी इस बात को स्वीकार कर लिया कि वो स्टाफ के ही किसी व्यक्ति को मुख्यमंत्री के बिहाफ पर वो अपना जो भी शिकायत है, जो भी उन, उनसे पूछताछ की कोशिश है या बातचीत है, वो उस पेपर को पेश कर दें और वो स्वीकार कर लेते हैं मुख्यमंत्री की तरफ से और उसका जवाब दिया जाएगा। तो तीन दिन के अंदर मुख्यमंत्री को जवाब देना है। इसके पहले क्राइम ब्रांच के पुलिस कह रही थी कि नहीं, हम तो सीधे मुख्यमंत्री से मिलेंगे और मुख्यमंत्री को ही देंगे, सर्व करेंगे नोटिस, हम किसी तीसरे को नहीं देंगे। अब ये जो गुत्थम गुत्था दोनों ओर से चल रहा था, लेकिन अंततः मुझे लगता है कि मामला सुलट गया और पाँच घंटे के बाद दिल्ली पुलिस की जो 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 टीम है वो लौट गई। तीन दिन के अंदर कहा गया है कि वो नोटिस का जवाब दें। उसमें उनके ऊपर यही आरोप है कि भाई उन्होंने गलत बयानी की है और क्यों ना उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए वगैरह वगैरह, इस तरह की बातें कहा जाता है कि इस तरह की बातें उसमें हैं। अब सवाल उठता है कि ये हमारे देश में जब से दल बदल का मामला बहुत तीखा हुआ है पूरे देश में, और ये कोई आज की बात नहीं है, ये कांग्रेस रिजीम के समय से चल रहा है, तो ये आरोप लगना बहुत ही आई मीन फ्रीक्वेंट है। हमेशा लगता रहता है कि इस पार्टी के लोग ऐसा कर रहे हैं, उस पार्टी के लोग ऐसा कर रहे हैं। अब बहुत सारी जगहों पर तो हमने देखा है कि तरह तरह के ऑपरेशंस के नाम दिए जाते हैं, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। तो उसमें अरविंद केजरीवाल की पार्टी ने जो आरोप लगाए हैं कि उनके इतने विधायक, कुछ संख्या उन्होंने बताई है कि इतने विधायकों को तोड़ने की कोशिश की जा रही थी बीजेपी के द्वारा, पैसे की पेशकश की जा रही थी, उनके पास कुछ प्रमाण हैं। अब उनका ये दावा है, वो उनको चाहिए कि वो अगर उनके पास तथ्य हैं तो वो पेश कर दें, लेकिन अगर तथ्य नहीं है तो अपनी गलत बयानी के लिए माफी मांगें, ये भी एक हो सकता है। लेकिन इसको एक पॉलिटिकल जो एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का जो मामला है, और ये हमारे देश की राजनीति की संस्कृति का हिस्सा बन गया है, इसको क्रिमिनलाइज करना, आई मीन एक एक बयान पर अगर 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 शिकायत दर्ज होती रही पुलिस की और पुलिस नेता के पीछे भागते रही, तो मैं समझता हूं कि नेता तो कोई बयान ही नहीं दे पाएंगे, सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के नेता बयान दे पाएंगे, क्योंकि वो जो कुछ कहेंगे उनके ऊपर पुलिस कभी नहीं जाएगी, उनके ऊपर कभी कोई आरोप नहीं लगेगा, चाहे वो जो जिसके खिलाफ जो चाहे वो कह दें। तो ऐसी स्थिति में दोस्तों बहुत मुश्किलें पैदा हो रही हैं अपने देश के विपक्षी नेताओं के खिलाफ। अब हेमंत सोरेन के ऊपर न जाने क्या क्या आरोप लगा है, जितनी अभी जांच नहीं हुई है, कोर्ट का कोई फैसला नहीं आया है उनके बारे में, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बयानों को देखिए, चाहे वो सांसद हों, चाहे विधायक हों, चाहे पदाधिकारी हों, तो हेमंत सोरेन से ज्यादा भ्रष्ट व्यक्ति इस देश में कोई नहीं है। इस तरह के बयान आ रहे हैं।
तो अच्छा, ये केवल हेमंत सोरेन के बारे में नहीं है, बहुत सारे नेताओं के बारे में बयान आते रहते हैं, जिसे देखो उसी के खिलाफ बयान आते रहते हैं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के खिलाफ। लेकिन उनके खिलाफ अगर विपक्ष का कोई व्यक्ति शिकायत भी दर्ज कराएगा तो कभी कोई कार्रवाई नहीं होती, और ये पहले देखा जा चुका है। तो ये जो मसला है बहुत ही राजनीतिक है और राजनीतिक मसले में एक तरह से पुलिस हस्तक्षेप है। पुलिस को अधिकार है कि अगर कोई व्यक्ति कंप्लेन करता है तो उसकी वो जांच पड़ताल करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें पुलिस का कोई इसमें इसमें गलत नहीं कर रही है। लेकिन ये राजनीतिक नेताओं को अपने स्तर पर एक संहिता या एक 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 विचार बनाना चाहिए, आपस में ये समझदारी होनी चाहिए कि किस तरह के मसलों को वो पुलिस में ले जाएंगे, किस तरह के मसलों को वो राजनीतिक तौर पे हल करेंगे, किस तरह के मसलों पर वो आपस में संवाद से मसलों को तय करेंगे। क्योंकि अभिव्यक्ति की जो आज़ादी है उसका भी ये प्रश्न है, क्योंकि अनर्गल आरोप लगाना तो बिल्कुल गलत है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अगर कोई आरोप लगाता है, कोई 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 शिकायत करता है राजनीतिक तौर पे, तो अपने देश की राजनीतिक संस्कृति का ये हिस्सा रहा है, ये कोई बिल्कुल नई बात नहीं है। आप देखिए पार्लियामेंट के जो प्रोसीडिंग्स हैं, आप उसमें बीजेपी के नेताओं के जो आरोप हैं, कांग्रेस की उस समय की सरकारों के ऊपर जिस तरह से वो आरोप लगाते थे वो आप देख लीजिए। मैं तो वर्षों से पार्लियामेंट कवर करता रहा हूं और मैंने देखा ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन इस मामले को जितना तूल दिया गया है, मैं समझता हूं कि इस पर दोनों दलों को बैठकर आपस में विचार करना चाहिए। कभी-कभी विपक्ष को और सत्ता पक्ष को आपस में आमने-सामने भी बैठना चाहिए। कन्फ्रंटेशन और शत्रुता का भाव लेकर मैं समझता हूं कि जनता की सेवा कोई भी दल नहीं कर सकता है। तो ये मसला बहुत ही पेचीदा हो गया है, लेकिन किस मामले में अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी पहले होगी या नहीं होगी ये अभी कहना कठिन है। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं कि अरविंद केजरीवाल बहुत बुरी तरह फंसते जा रहे हैं और उनको मौजूदा जो सत्ताधारी जो संरचना है वो किसी न किसी तरह से उनको चुनाव से पहले ऐसा लगता है कि उनको सबक सिखाना चाहती है। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।